Hello everyone, how are you all? I hope you all are well and doing good in your study. आज हम aab wa hawa chapter का सेकंड पार्ट देखेंगे। फर्स्ट पार्ट में हमने ब्राज़ील की इन्फॉर्मेशन ली थी, सेकंड पार्ट में हम भारत के बारे में देखेंगे। तो यहाँ पर भी जो है स्टार्टिंग में मैप दिया गया है और भारत से रिलेटेड उसमें क्वेश्चंस दिए गए हैं कि भारत की aab wa hawa कैसी है, वहाँ पर सालाना औसतन बारिश कितनी होती है और वहाँ का दर्जा हरारत कैसा है। सो आइए शुरू करते हैं। यहाँ पर सबसे पहला फर्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि भारत में 4000 मिलीमीटर से ज़्यादा बारिश वाले इलाके कौन से हैं। तो यहाँ पर जो है इंडेक्स बताया गया है, इंडेक्स में दिया गया है कि कहाँ पर जो है 4000 मिलीमीटर से ज़्यादा बारिश होती है, कहाँ पर कम होती है। तो जहाँ पर ज़्यादा होती है वो जो है डार्क ब्लू से बताया गया है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे मैप में कि भारत का जो मगरबी साहिली इलाका है उसका जो जुनूबी इलाका है वहाँ पर जो है ज़्यादा बारिश होती है। इसके अलावा जो है शुमाली मशरकी इलाका, इस इलाके में जो है चार हज़ार मिलीमीटर से ज़्यादा बारिश होती है। अब इसके बाद सेकंड क्वेश्चन पे चलते हैं कि भारत के सबसे कम और सबसे ज़्यादा दर्जे हरारत वाले इलाके कौन से हैं। सो यहाँ पर सबसे पहले हम मैप को जूम करते हैं। सो आप यहाँ देखिए कि ये जो है थार का रेगिस्तानी इलाका है, यहाँ पर जो है उनतीस डिग्री 29 डिग्री सेल्सियस दर्जे हरारत बताया गया है। यहाँ पर रेगिस्तानी इलाका है। और जो जज़ीरे नुमा भारत है यहाँ पर भी कुछ इलाकों में जो है उनतीस डिग्री सेल्सियस बताया गया है। तो इन इलाकों में दर्जे हरारत ज़्यादा रहता है। अब इसके बाद जो हिमालय का इलाका है वहाँ पर बर्फ़बारी होती है, पहाड़ी इलाका है, इसलिए वहाँ पर दर्जे हरारत सबसे कम रहता है, जो कि आप यहाँ मैप में देख सकते हैं कि वहाँ पर 20 डिग्री सेल्सियस तक दर्जे हरारत रहता है। अब थर्ड क्वेश्चन है कि भारत की किस सिमत में दर्जे हरारत बढ़ता है। तो यहाँ पर जो है नीचे की जानिब यानी कि जुनूब की सिमत में दर्जे हरारत बढ़ता है, और अगर आप ऊपर की जानिब जाएंगे हिमालय की तरफ शुमाली हिस्से में तो वहाँ पर दर्जे हरारत कम होता जाता है। अब इसके बाद आगे बढ़ते हैं कि भारत में चलने वाली हवाओं की सिमत बताइए और उन, उन हवाओं के नाम बताइए। तो यहाँ पर अब आप कैसे बताएंगे, तो यहाँ पर मैप में आप एरो देख रहे हैं, जैसे ब्राज़ील में भी एरो बताया गया था हवा की सिमत के लिए, तो यहाँ पर भी आप नीचे देखिए कि यहाँ पर जो है मगरिब और जुनूब के हिस्से से हवाएं आ रही हैं, तो इन्हें जो है जुनूबी मगरिबी हवाएं कहेंगे। और मशरिकी हिस्से से जो हवाएँ आ रही हैं तो उसे जो है शुमाल मशरिकी हवाएँ कहा जाएगा। ये जो है मानसूनी हवाएँ हैं। इन्हीं मानसूनी हवाओं की वजह से भारत में बारिश होती है। अब अगला क्वेश्चन भी यही है कि भारत में किन हवाओं के सबब बारिश होती है। तो भारत में हम यही लिखेंगे कि जुनूब मगरिबी जो मौसमी हवाएं हैं उनकी वजह से यहाँ पर बारिश होती हैं। अब नेक्स्ट है कि राजस्थान के कुछ हिस्सों में रेगिस्तान नज़र आता है, इसकी क्या वजह है। अब यहाँ पर जो है आप इस आंसर के लिए राजस्थान का मैप देखिए, ये जो मैप आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है ये राजस्थान का मैप है। अब यहाँ पर जो है राजस्थान के वस्ती इलाके से, मतलब कि राजस्थान के बीच से जो है कोहे अरावली गुजरता है, कोहे अरावली का पहाड़ है इस इलाके में, ठीक है। अब यहाँ पर जो है जो जुनूबी मगरबी हवाएं आती हैं उनकी रु-, उन्हें जो है इस पहाड़ की वजह से रुकावट हो जाती है, जिसकी वजह से यहाँ पर जो है जो जुनूबी मगरबी इलाका है यहाँ पर बहुत ज़्यादा बारिश होती है। अब जो ये पहाड़ है कोहे अरावली, इसके अकब में, इसके पीछे का जो इलाका है वहाँ पर साय बारा का इलाका बन जाता है, बारिश बहुत कम होती है। तो ये जो हिस्सा है शुमाली मगरबी हिस्सा, यहाँ पर जो है रेगिस्तान ज़्यादा नज़र आते हैं क्योंकि ये जो है साय बारा का इलाका है, ठीक है। अब इसके बाद आगे बढ़ते हैं कि भारत के शुमाली हिस्से में किस किस्म की aab wa hawa पाई जाती है। तो जो शुमाली हिस्सा है वहाँ पर मुअ्तदिल aab wa hawa पाई जाती है। अब इसके बाद नेक्स्ट दिया गया है कि भारत से गुजरने वाले दर्जे और दर्जे हरारत पर असरअंदाज डालने वाला अहम अर्ज़ुल बलद कौन सा है। हमने ब्राज़ील के मैप में देखा था कि ब्राज़ील के शुमाली हिस्से से ख़त इस्तिवा गुजरता है, लेकिन भारत के दरमियानी हिस्से से जो है ख़त सरतान गुजरता है। अब इसके बाद लास्ट क्वेश्चन है कि भारत के जज़ीरे नुमा सतह मुर्तफ़ा, जो भारत की जज़ीरे नुमा सतह मुर्तफ़ा है वहाँ पर जो है किस इलाके में सायबारा का इलाका बनता है, यानी नीम खुश्क इलाका बनता है, और उसके क्या सबब है। अब यहाँ पर हम मैप को जूम करके देखते हैं कि यहाँ पर जो जज़ीरे नुमा भारत की सतह मुर्तफ़ा है, इसके पीछे का जो हिस्सा है, जो मशरिकी इलाका है, यहाँ पर जो है सायबारा का इलाका है, कम बारिश यहाँ पर होती है। यहाँ पर जो है जो कि लाइट ब्लू कलर से बताया गया है, तो यहाँ पर जो है पाँच सौ मिलीमीटर से भी कम बारिश होती है, ठीक है। अब इसके बाद आगे सालाना औसत दर्ज हरारत और बारिश की एक तरसीम दी गई है, जिसमें जो है अलग अलग शहरों के नाम दिए गए हैं और वहाँ का दर्ज हरारत और बारिश बताई गई है और इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं। तो इसमें सबसे पहला क्वेश्चन है कि चेन्नई और बकाया भारत के बारिश के अरसे में आपको कौन सा फ़र्क नज़र आता है और क्यों। अब इसके आंसर में हम ये लिखेंगे कि भारत के जो बेशतर इलाके हैं यहाँ पर तकरीबन जो है जून से लेकर सितंबर के महीने में बारिश होती है, लेकिन चेन्नई का जो इलाका है वहाँ पर तकरीबन जो है सात आठ महीने तक बारिश होती है। अब पिछले भी हमने मैप में देखा है कि भारत में जो है जुनूबी मगरिबी और शुमाली मशरिकी हवाओं की वजह से मानसून आता है, लेकिन हवाओं की वापसी पर जो मानसून आता है, जिसे हम जो है मानसून की वापसी कहते हैं, उसकी वजह से चेन्नई में जो है बारिश ज़्यादा होती है। इसे हम देखते हैं मैप के थ्रू। अब यहाँ पर आप मैप में देखिए कि जो नीचे का हिस्सा है, जुनूबी हिस्से में चेन्नई आता है, तो यहाँ पर हमने देखा था कि भारत में जो मानसून आता है वो जुनूबी मगरिबी या शुमाली मशरिकी हवाओं की वजह से आता है। तो ये हवाएं जब ऊपर की जानिब जाती हैं और शिवालिक पहाड़ से टकरा कर वापस आती हैं तो यहाँ पर जो है मानसून की वापसी पर बारिश होती है। इसलिए जो है चेन्नई में तकरीबन सात से आठ महीने तक बारिश होती है, जो कि जो अरसा होता है मई से दिसंबर तक का, ठीक है। अब इसके बाद सेकेंड क्वेश्चन दिया गया है कि दिल्ली और कोलकाता के दर्जे हरारत के लिए तरसीमी ख़त के ख़म में क्या यकसानियत दिखाई देती है। तो यहाँ पर आप मैप में देखिए, तरसीम में देखिए कि यहाँ पर जो दर्जे हरारत है दोनों शहरों में जो है मई और जनवरी के अरसे में बढ़ता है और दोनों शहरों में ही जो है अगस्त और नवंबर के अरसे में कम होता है। अब इसके बाद अगले क्वेश्चन में आपको जो है चारों शहरों के सबसे ज़्यादा और कम दर्जा हरारत के मदारिज निकालने हैं कि कब जो है दर्जा हरारत सबसे ज़्यादा हुआ और कब कम। तो सबसे पहले हम दिल्ली के बारे में देखते हैं। तो दिल्ली में जो है सबसे कम दर्जा हरारत आप तरसीम में देखिए जो कि है सिक्स डिग्री सेल्सियस है और सबसे ज़्यादा दर्जा हरारत जो है वो फोर्टी वन डिग्री सेल्सियस है। उसके बाद हम कोलकाता की बात करते हैं तो यहाँ पर जो है सबसे कम दर्जा हरारत नौ डिग्री सेल्सियस है और सबसे ज़्यादा दर्जा हरारत जो है सैंतीस डिग्री सेल्सियस है। उसके बाद मुंबई शहर में जो है सबसे कम दर्जा हरारत सोलह डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया जाता है और सबसे ज़्यादा जो है चौंतीस डिग्री सेल्सियस है। अब इसके बाद लास्ट के चेन्नई शहर में जो है सबसे कम दर्जा हरारत जो है वो इक्कीस डिग्री सेल्सियस है और सबसे ज़्यादा जो है वो उनचालीस डिग्री सेल्सियस है, ठीक है। अब इसके बाद चारों शहरों के नाम दिए गए हैं और पूछा गया है कि कहाँ पर जो है दर्जा हरारत का तफावत सबसे कम है और इससे इससे आप क्या अंदाज़ा लगाएंगे। तो यहाँ पर हमने पहले भी देखा है कि चेन्नई में जो है ज़्यादा बारिश होती है तो वहाँ पर जो है दर्जा हरारत अक्सर कम रहता है। तो इससे ये मालूम होता है कि वहाँ की जो आब व हवा है वो मुअतदिल है। अब इसके बाद चारों शहरों का नाम दिया गया है और पूछा गया है कि कहाँ का दर्जा हरारत सबसे ज़्यादा होता है और उसका जो है आबो हवा पर क्या असर पड़ता है। तो दिल्ली शहर में, दिल्ली में जो है दर्जा हरारत ज़्यादा होता है इन तीनों शहरों के कंपेयर में और इससे ये अंदाज़ा लगता है कि वहाँ की जो आबो हवा है वो गैर मुअतदिल है, ठीक है। अब नेक्स्ट है कि मुंबई के दर्जा हरारत और बारिश के लिहाज से आप आबो हवा का अंदाज़ा लगाइए। सो अब जो मुंबई शहर है वहाँ पर दर्जा हरारत ना बहुत ज़्यादा होता है ना बहुत कम होता है। अब यहाँ पर आप तरसीम में देखिए कि यहाँ का जो सबसे कम दर्जा हरारत है वो 16 डिग्री सेल्सियस है और सबसे ज़्यादा जो है वो 34 डिग्री सेल्सियस है। इसके अलावा जो बारिश है वो जून के महीने में कम होती है और जुलाई के महीने में तकरीबन जो है 720 मिलीमीटर तक होती है। तो इसका मतलब ये है कि जो मुंबई की आबो हवा है वो अमूमन जो है गर्म व मरतूब आबो हवा है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं कि भारत में किस महीने में सबसे ज़्यादा बारिश होती है। तो भारत में जो है अमूमन जून के महीने में ज़्यादा बारिश रिकॉर्ड की जाती है। इसके बाद लास्ट क्वेश्चन है कि इन चारों शहरों में से मुअतदिल और गैर मुअतदिल आब व हवा में दर्जा बंदी कीजिए। तो अभी हमने देखा कि जो मुंबई है, चेन्नई है, यहाँ पर मुअतदिल आब व हवा है और गैर मुअतदिल आब व हवा जो है दिल्ली और कोलकाता में होती है, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पर ये तरसीम ख़त्म होती है। अब हम जो है भारत की जुग़राफ़ियाई वजूहात देख लेते हैं जो कि इसी तरसीम और मैप पर डिपेंड है। अब यहाँ पर आप देखिए कि जुग़राफ़ियाई वजूहात में जो भी बताया गया है हमने मैप में और तरसीम में देखा है कि भारत की जो आबो हवा है वो मानसूनी किस्म की है और यहाँ इसके दरमियान से जो है ख़त सरतान गुज़रता है, जिसकी वजह से सूरज की जो शुआएँ हैं वो उमूदन पड़ती हैं। इसीलिए यहाँ पर सालाना दर्जा हरारत मतलब साल भर जो है दर्जा हरारत ज़्यादा रहता है, जो कि जुनूब की जानिब बढ़ता है। अब इसके बाद मौसम सरमा में जम्मू कश्मीर और जो भी पहाड़ी इलाके हैं वहाँ पे जो है दर्जा हरारत चालीस डिग्री सेल्सियस से भी नीचे चला जाता है। इसके अलावा भारत में जो है बहर हिंद और कोहे हिमालय की वजह से आबो हवा पर, मानसून पर इसका बहुत ज़्यादा असर पड़ता है। हिमालय पहाड़ की वजह से जो शुमाल की जानिब से जो इंतहाई सर्द हवाएँ आती हैं वो रुक जाती हैं और जुनूब मगरिबी मौसमी हवाएँ जो होती हैं वो हिमालय के शिवालिक और जो हिमाचल के पहाड़ी सिलसिले हैं उसकी वजह से वापस चली जाती हैं। अब हमने देखा है कि पंजाब का जो मैदानी इलाका है और राजस्थान के जो थर के रेगिस्तानी इलाके हैं वहाँ की आबो हवा गर्म मरतूब है, जिसकी वजह से जो है वहाँ पर कम दबाव का पट्टा बनता है और बहर हिंद में जो है ज़्यादा दबाव का पट्टा बनता है, जिसकी वजह से बहर हिंद की तरफ से आबी बुखारात से लदी हुई हवाएँ भारत की तरफ आती हैं और यहाँ पर जो है बारिश होती है। अब इसके अलावा जज़ीरे नुमा भारत में जो है मगरबी और मशरकी घाट है, तो मगरबी घाट के मगरबी और मशरकी घाट के साहिली इलाकों में ज़्यादा बारिश होती है और इनके अकब में, इनके पीछे के इलाकों में जो है सायबारा का इलाका कहलाता है, यहाँ पर कम बारिश होती है। इसी तरह से गुजरात और राजस्थान के कुछ हिस्सों में जो है कोहे अरावली की वजह से कम बारिश होती है। अब ये भी हमने मैप में देखा है कि कुछ मौसमी हवाएँ जो है शिवालिक पहाड़ और हिमालय के जो पहाड़ी सिलसिले हैं उनसे टकरा कर वापस आती हैं। तो ये जब वापस आती हैं तो बहर हिंद की तरफ जाती हैं और कुछ हवाएं जो है जज़ीरे नुमा भारत की तरफ आती हैं, जिसकी वजह से यहाँ पर मौसम की वापसी पर बारिश होती है। जैसे कि हमने देखा कि चेन्नई में जो है मौसम की वापसी पर बारिश होती है, तो यहाँ पर सात से आठ महीने तक बारिश होती है।
अब यहाँ पर भारत के दरमियान से ख़त सरतान गुज़रता है, जिसकी वजह से जो है भारत मुंतक़ हारा के ख़ित्तों में शामिल है। तो यहाँ पर जो है कुदरती आफ़ात आती हैं, जैसे कि बेकायदा बारिश होती है, कभी बहुत ज़्यादा बारिश तो कभी बहुत कम। इसके अलावा जो है गर्दबाद के तूफ़ान, सैलाब वगैरह जैसी कुदरती आफ़ात का यहाँ पर सामना करना पड़ता है। अब भारतीय महकमे मौसमियात ने भारत में जो है चार मौसम को तस्लीम किया है, जिसमें जो है मौसम सरमा, मौसम गर्मा, मौसम बारा और मौसमों की वापसी वाला महीना है, ठीक है।
सो now यहाँ पर ये चैप्टर कंप्लीट होता है। इस चैप्टर के क्वेश्चन एंड आंसर्स हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। So thanks for watching the today's video.